अफिया कि यह है वो रिटन यह देखिए अच्छ अच्छ आख लीजिए और डेलेवरी किये जो परकूंद है देचया देखिया इसमें किये ऌफ टानी नीः की हुए यहँदेख लीजिए अच्ष में देख लिए ठीक है अब इसको ओपन करते हैं एक बार वैसे केमरा लगा गए यह देखिए इस तरीके से चारोट से भी अच्छी तरह से देख लिए जिए कहीं से पेकिंगे कोई दिकत नहीं है यह देखिए ठीक है देखिएंगे क्लेम लगानी कोशिस करेंगे तो उसकी भी अपडेट में आपको देदूंगा कि इसका क्लेम मिलेगा या नहीं मिलागा यह देखिए जो अंदर खाजाना है इसके अंदर वो देख लिए गिर विराए और अब देखते हैं तो ऐसे रेटनों का अपना पता लगजाता है यह देखिए उपडर से भी सेफ अब इसको ऑपन कर लेता हूं इसमें निकला क्या है पर इसके एक बार फोटो लेलो में ठीक है यह दिमाग नहीं खराब हो तो क्या हो वह आप खुदभी जद्ध कर सकते हैं और अच यदि आपको इनफॉर्मेटी लगी यह लीजिए यह आया है रिटन में अब आप बताईए कि क्या करना चाहिए इसका आप बताईए कि इस तरह के रिटन से सेलर का दिमाग खराब होना चाहिए और नहीं होना चाहिए कम से कम customers को right है कि return करें लेकिन इस तरह की जो चीजें हैं वो आप return नहीं करें पूराने कर देते हैं मेरी आप पहले वीडियो जाकर देखे जो return है मलब कुछ level ही नहीं आजा सकता है return करने का इस तरह के products return आते हैं, तो हम तो इस तरह के returns से परिशान हैं, वैसे return policy से हम परिशान नहीं है, return चाहे जितने भी हैं, क्योंकि हमारा product यदि सही नहीं होगा, तो return आना जायस बात है, और आना ही चाहिए, customer satisfied होना चाहिए, लेकिन customer इस तरह के returns करता है, उससे थोड़ा सा हमें भी तकलिफ होती है, तो इस तरह की आगे से कुछ से शिकायत नहीं हो, इसकी company में, वीडियो एक या फिर mail भी डालूँगा मैं, जिससे की किसी भी seller को ऐसी तकलिफ नहीं हो, कि return पीकप करने वाले को कम से कम एक बार, देखना चाहिए कि क्या product है या क्या नहीं है, तो जल् अगल